मेरे मित्रो आज का प्रतिग्या वचन लिया गया है यहशु एक पांच से यह प्रतिग्या आप और मेरे ली भी है इस वचन के अंत में परवेश्वर जो कहते हैं मेरे बच्चे ना तो मैं तुझे कभी छोड़ूंगा और ना कभी त्यागूंगा हमारा परवेश्वर हमारा स्वर्गी ये पिता है वो कहता है मैं हमेशा तुभारे साथ रहना चाहता हूँ यहां तक की जगत के अंत तक साथ रहूँगा मत्य 28-20 में मेरे बच्चे सार अधिकार मुझे दिया गया है वो कहता है और तुम्हें मेरे इस शक्ती का आनंद लेना है और मेरे अधिकार की द्वारे संसार में तुम्हें सुरक्षित रहना है और निर्गमन 34.10 में वो कहता है कि मैं तुम्हारे साथ रहूँगा और मेरे बच्चों तुम्हारे लिए ऐसे अद्बुतकारी करूँगा जिस संसार में कभी देखे नहीं गए और ये शाय 45.2 के आगे कहता है कि देख मैं तेरे आगे-ागे स्वैम चलूँगा और मैं इस बात को प्रमानित करूँगा मैंने तिरे नाम लेकर पुकारा है और वो कहता है मैं तुझे छुपे वे खजाने दूँगा और वो धन भी जो गुप्त अंतिस्थानों में है और इसलिए परभेश्वर जो हमारे साथ है वो कहता है मैं तुझे कभी ना छोड़ूँगा और यहुशु एक पाँच के प्रारभ में वो कहता है तेरे जीवन परियंत कोई भी व्यक्ती तेरे सामने खड़ा ना हो सकेगा वो कहता है कि मैंने श्चित करूँगा कि संसार में तू जो है जीवित रहने पाए इस संसार में तू सारी आशिशों के साथ जीएगा तू भय के साथ नहीं जीएगा ना तू मृत्यों का भय खाएगा ना तू दुष्टता का किसी प्रकार से भय खाएगा जो तेरे खिलाप में हमेशा लड़ती रहती है हाँ इस संसार में तू आनन खुशी और हर प्रकार की आशिशों के साथ जीएगा कोई भी मनिशों से रोक नहीं सकता मैं तेरे आगे जाओंगा मैं तेरे साथ रहूंगा कि ये निश्चित करूं कि ऐसा हो और आज के दिन जबकि हम खजूर इत्वार मना रहे हैं हम इससे देखते हैं इस वसी यरूशलम में एक राजा के रूप में प्रवेश किये थे इसले नहीं कि संसार के सिहासर पर कबजा करें लेकिन यरूशलम में जा करके उस क्रूज को अपने उपर उठा ले ताकि इसके द्वारा से वो हर एक पाप, हर एक दुष्ट के आकरमन, हर प्रकार के रोग, हर प्रकार की जितनी भी बुराइया है उन सब के उपर में वो जैपराप्त करें यहां तक कि उसमें सारे रोग भी शामिल है ताकि वो इस संसार में इन सारी चीजों को नाश करके राजा बने और आपको और मुझको अपने साथ प्रभु येश मसी हमेशा के लिए जिवित भी रखे खजूर इत्वार की दिन प्रभु येश मसी एरुशलम में गए ताकि वो दिखाए कि वो एक राजा है उसने क्रूस के उस उदेश को अपनाया और कोई मनुष्य उसके सामने खड़ा नहो सका कोई धोखिवाज नहीं कोई इंकार करने बाला नहीं कोई भी व्यक्तियासा नहीं जिसने जूटा उस पर आरोप लगाया और नहीं कोई अधिकारी जिन्होंने गलत न्याए करते हुए उसको पूरी तरह से उस अन्याए के लिए सौफ दिया किसी भी इस तरी के आसू से रोक न सके और न वो उन पर विजाई हुए लेकिन एश्योंने खुद को अपने लिए एक बलिदान के रूप निया उसने अपना क्रूस उठाया और उसने खुद को अरपित कर दिया ता कि वो क्रूस पर चढ़ाए जाए और क्रूस के उपर उसने पाप पर जैपाई उसने मृत्यू पर जैपाई उसने रोगों पर जैपाया और जितने भी दुष्ट लोग थे उनके हर प्रकार के कटाक्षों को और शर्मिंदिगी के शब्दों के उपर भी उसने जै पाई उसने घरीबी पर जै पाई और दुख पर भी उसने जै पाया और राजाओं का राजा और प्रभू का प्रभू बन करके वो फिर से जी उठा हाँ इस संसार में वो आपको भी एक राजा की तरह रखेगा जैसे उसने यहुष्य के लिए किया हाँ इस संसार में आपको दुख और पिडाय हों लेकिन याद रखे कि प्रभू येशु ने हर एक बुराई को और इस बुरे संसार को जीत लिया है और इशु के द्वारा आप भी उस पर जै पाएंगे आप भी एक राजा बन करके रहेंगे और इशु के द्वारा आप इस संसार के अधिकारियों और हर प्रकार के दमन की उकारण से लड़ेंगे नहीं लेकिन आप येशु के साथ चलेंगे और आप उसके संग संग जीएंगे और शांती का परमेश्वर शैतान को आपके पाओं तले कुचल देगा जब मनुश्य का चाल चलन परमेश्वर को भाता है तो उसके दुश्मनों को भी वो उसके लिए मित्र बना देता है आपके कोई शत्रू ना होंगे आपको अपने हिर्दे में लाखों लोग लेकर चलेंगे और इसके लिए प्रभु येश्वसी आपको कभी न चोड़ेगा वो आपको कभी भी न त्यागेगा जैसे कि वो राजाओं का राजा है आप भी एक राज़ बनेंगे और इस संसार में येश्व के नाम को उंचा लेकर चलेंगे परमिश्वर आपको यही अनुग्रह दे प्रभुजी हमें आज शिष्टे प्रभुजी संसार की कोई चीज हम पर जैवत न हो क्योंकि इस संसार को आपने हमारे लिए पहले ही जीत लिया है और आपके नाम की खातिर आप हमारी सहता करें कि संसार में हम एक राजा की रूप में एक राजपुत्र की रूप में अपने कदम को आगे बढ़ा करके बढ़ते जाएं प्रभु हमारे आदर करें हमारे जीवन परिंत हमारे साथ खड़े रहने के लिए आपका धन्यवाद इश्यू के नाम में आमीन परमेश और आपको आशिश दे